Hi guys, welcome to NEET ADDICTION. आज हम डिस्कस करने वाले हैं what is oosphere and what is oospore. कौन सा हैप्लॉइड है, कौन सा डिप्लॉयड है, कौन सा क्या चीज़ है, क्या एक ही चीज़ है, क्या एक ही फंगस से रिलेटेड है या अलग अलग है, क्या है, सारे के सारे जो भी डाउट्स है आपके आज वो सारे के सारे क्लियर होने वाले हैं। ओके, आपको बस एक ये पूरा वीडियो देख लेना है, उसके बाद आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। सो लेट्स स्टार्ट इट। देखो oosphere और oospore क्या होते हैं, इसके लिए एक सीधी सी बात है, आपको ना ये लाइफ साइकिल ऑफ ओमाइकोट देखना है। ये देखने के बाद आपका कोई डाउट नहीं रहेगा। ओके, लेट्स स्टार्ट। ये देखो होता है ऐसा है, ओमाइकोट का जो माइसिलियम है उनमें मियोसिस होगी। ये मियोसिस कहाँ पर होगी? उसके सिक्स ऑर्गन्स में। ओके, सिक्स ऑर्गन्स कौन से होते हैं? ऊगोनियम और एंथ्रीडियम। ऊगोनियम ये फीमेल गैमेट है, फीमेल ऑर्गन्स है, सेक्स ऑर्गन, और एंथ्रीडियम ये मेल सेक्स ऑर्गन है। इसमें ऊगोनियम में तैयार होते हैं ऊस्पियर्स। क्या होते हैं? ऊस्पियर्स। ऊस्पियर्स तैयार होते हैं मियोसिस के थ्रू। इसमें ऊगोनियम में होते हैं, मतलब ये एक गैमेट है। ये क्या है? ये एक गैमेट है और ये हैप्लॉइड रहेगा। ओके, अब ये oosphere तैयार होते हैं एंथ्रीडियम में, मेल गैमेट्स तैयार होते हैं। ये जब अब इस, इनका फ्यूजन होगा, फ्यूजन कब होगा? ये दोनों पास आएँगे। ओके, ये पास आने के बाद इनमें होती है फर्टिलाइजेशन ट्यूब फॉर्म, फॉर्मेशन होता है। इसकी फर्टिलाइजेशन ट्यूब ये देखो, ये पूरी फर्टिलाइजेशन ट्यूब्स तैयार होके अब यहाँ पे हैप्लॉइड है, वन टू, हर एक में एक एक न्यूक्लियस है। इसका तो मियोसिस होने के बाद इसमें भी एक एक न्यूक्लियस रहेगा। इसके हर एक न्यूक्लियस इसके साथ फ्यूज होगा, मतलब oosphere के साथ मेल गैमेट्स फ्यूज होने के बाद ये होंगे तैयार यहाँ पर oospores. इसका क्या हो रहा है यहाँ पे? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन होके क्या बन रहे? oospore. oospore मतलब क्या है? एक फिर है, ये एक जाइगोट है और जो कि डिप्लॉइड है। ओके, ये है जाइगोट और ये टू एन रहेगा, मतलब। और हाँ ओके, इसके बाद क्या होगा? जाइगोट का, जाइगोट का होगा डिस्पर्शन। ये, ये, ये इसका डिस्पर्शन होके हर एक अलग अलग। अभी हाँ, उसके बाद उस फोर जो है ना, यहाँ पे उस फोर मैंने इधर फोर निकाले, ये फोर से लेके टेन तक हो सकते हैं, इसमें बन सकते हैं, ठीक है। और oosphere ये इतने बन सकते हैं। oosphere क्या है? गैमेट। ओके, अभी oospore, oospore का होता है डिस्पर्सन, डिस्पर्सल होने के बाद इसका होता है जर्मिनेशन, और जर्मिनेशन से फिर से माइसेलियम तैयार हो जाता है। ओके, अब इसमें आपको क्या, क्या याद रखना है, मतलब क्या समझा क्या ऐसा कि ऊगोनियम जो है, ऊगोनियम एक फीमेल सेक्स ऑर्गन, ऑर्गन है, किसमें? ओमाइकोट में। उसमें तैयार होते हैं हैप्लॉइड गैमेट्स, समझ लो हैप्लॉइड गैमेट्स तैयार होते हैं, पर वो उन हैप्लॉइड गैमेट्स को क्या बोलते हैं? oosphere. और ये फीमेल होते हैं, ये फीमेल गैमेट्स, फीमेल गैमेट्स मतलब। ओके, आपको याद क्या रखना है इसमें, ठीक है, आपको याद ऐसा रखना है। देखो Points to remember. Oosphere, oosphere क्या होता है? गैमेट। ये किधर फॉर्म होता है? ऊगोनियम में। ये नॉन मोटाइल है और ओके, और ये हैप्लॉइड है, बात खत्म। oospore क्या है? oospore एक जाइगोट है, आगे जाके डिप्लॉयड हो रहा है। ओके, ये तो डिप्लॉयड है, हाँ यहाँ पे लिखा है मैंने, जाइगोट है। और ये किसमें किसमें फॉर्म होते हैं? ये अलगी में और फंगस में, सम अलगी और फंगस, हाँ, सब में नहीं होते oospore, वो माइकोटिक अलग है ना, तो उसमें तैयार होते। ओके, सम अलगी और फंगस में भी अलग अलग होते। और उसके बाद सेक्सुअल स्पोर है ये, ये सेक्सुअल स्पोर है। अभी क्या देखा हमने, गैमेट्स, मेल और फीमेल गैमेट्स आके फिर oospore तैयार हो रहा है, मतलब सेक्सुअली सेक्सुअल स्पोर हो गया। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर इस इस अगर oospore के oospore को बाहर से थिक वॉल होगी तो उसको बोलते हैं जाइगोस्पोर। ये एक आपको इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है। ओके, ठीक है, हो गया डाउट क्लियर, हो गया कन्फ्यूजन दूर। बस यही था oosphere और oospore के बारे में। अगर आपको और भी किसी टॉपिक का या फिर डाउट है या फिर कुछ भी कन्फ्यूजन है या फिर कभी क्लास में पढ़ा है पर समझा नहीं, सर ने पढ़ाया, मैं भी था क्लास गया था नहीं गया था, फिर भी प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ कन्फ्यूजन है किस टॉपिक में, ऐसा कुछ भी हो ना तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओ, उसके ऊपर भी एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। Okay, all the best.